जय माँ बगलामुखी, जय माँ पीताम्बरा। आज की इस वीडियो में मैं माँ baglamukhi sadhna से होने वाले फ़ायदों के बारे में आप सभी को जानकारी देने वाला हूँ। माँ बगलामुखी माँ की साधना, माँ बगलामुखी माँ का ध्यान, माँ बगलामुखी माँ की पूजा करते समय जो त्राटक किया जाता है, जो ध्यान किया जाता है, उस ध्यान से क्या फ़ायदे होते हैं, यह सारी जानकारी मैं आप सभी को बताने वाला हूँ। माँ बगलामुखी माँ की साधना अगर आप गुरु परंपरा से करते हो, किसी संत साधक के मार्गदर्शन में करते हो और माँ बगलामुखी माता जी के बीज मंत्र का उच्चारण करते हुए एक दीप प्रज्वलित करते हो और उस दीप के अंदर आप माँ बगलामुखी माता जी का चिंतन करते हुए आपकी साधना को आगे बढ़ाते हो, माँ बगलामुखी छत्तीस अक्षरी बीज मंत्र का जाप करते हो, तो कुछ ही दिनों में देखोगे कि आपकी एकाग्रता की जो शक्ति है वह बढ़ने लगेगी, आपकी संकल्प शक्ति बढ़ने लगेंगी। आप बड़े-बड़े कार्य करने के लिए अपने आत्मविश्वास को मजबूत कर पाओगे, अपनी आत्मशक्ति को जागृत कर पाओगे। आपकी कार्य करने की क्षमता भी माँ बगलामुखी माँ की साधना से बढ़ने लगेंगी। और माँ बगलामुखी माँ की साधना के साथ ही गुरुदेव जी से निर्देश लेकर आप प्राणायाम भी करना चालू करें, योग करना चालू करें। देखोगे कि जितने जल्दी जल्दी आप प्राणायाम करोगे, माँ बगलामुखी माँ का त्राटक करोगे, उतने जल्दी जल्दी आपके शरीर से दिव्य शक्तियाँ जागृत होना चालू हो जाएंगी। आपके शरीर में जो अलौकिक शक्तियाँ विद्यमान हैं वह सारी शक्तियाँ जागृत अवस्था में आना चालू हो जाएगा। और माँ बगलामुखी मैया, माँ पीताम्बरा माता, जिन्हें ब्रह्मास्त्र विद्या कहते हैं, इस संसार की सबसे बड़ी ऊर्जा, सबसे बड़ी दिव्य शक्ति भगवान शिव की प्रधान शक्ति है माँ बगलामुखी मैया, माँ पीताम्बरा माता। इनकी साधना करने से तो कौन सा कार्य नहीं होता है। माँ बगलामुखी माँ की साधना करने के लिए कोर्ट कचहरी की समस्या में उलझे भक्त श्रद्धालु माँ की शरण में आते हैं और सुख शांति समृद्धि और मनवांछित फल पाते हैं। शत्रुओं से परेशान लोग माँ बगलामुखी माँ की शरण लेते हैं, गुरु दीक्षा लेते हैं और फिर माँ बगलामुखी का अनुष्ठान करते हैं, माँ बगलामुखी माँ का पूजन करते हैं या किसी सिद्ध साधक से माँ बगलामुखी हवन, बगलामुखी माता जी का अनुष्ठान करवाते हैं और मनवांछित फल पाते हैं। जिन लोगों की तीन साल, चार साल, पाँच साल तक भी जमानत नहीं हो रही है कोर्ट से, जो जेल काट रहे हैं, सजा काट रहे, उन लोगों को भी माँ भगवती दो माह में, एक माह में कोर्ट के कारागार से, जेल के कारागार से मुक्त कराती है। माँ बगलामुखी मैया इतनी दयालु, इतनी कृपालु है कि जैसे ही चुनाव आता है तो नेता लोगों की लाइन लगना चालू हो जाती माँ के दरबार में, और नेता, मंत्री, अभिनेता माँ भगवती के चरणों में आकर क्षमा प्रार्थना करते हैं और माँ भगवती का दिव्य अनुष्ठान प्रारंभ करवाते हैं और कुछ ही दिनों में माता रानी की असीम कृपा से विजय हो जाते हैं। बड़े बड़े गंभीर रोगग्रस्त लोग, गंभीर बीमारी से उलझे लोग माँ भगवती पीताम्बरा की शरण में पहुँचते हैं। माँ बगलामुखी सिद्ध साधक संतों से माँ बगलामुखी माँ का कवच बनवाकर धारण करते हैं और माँ बगलामुखी भक्ति का मार्ग पूछ कर स्वयं भी बगलामुखी माँ की आराधना करते हैं और माँ बगलामुखी माँ का शत्रु नाश हवन करवाकर अपने जीवन में सुख, शांति और समृद्धि पाते हैं। रोग से उन्हें छुटकारा मिल जाता है। माँ बगलामुखी मैया बड़ी दयालु है, बड़ी कृपालु है। माता रानी की कृपा से बड़े बड़े कार्य जो असंभव होते हैं वह भी संभव हो जाते हैं। माता रानी की आराधना करने वाले भक्त श्रद्धालुओं की अनेक मनोकामना पूर्ण होते हैं। जैसे कि सरकारी जॉब नहीं लग रही है, कई वर्षों से बहुत सारे एग्ज़ाम दे रहे हैं, परीक्षाएं दे रहे हैं, लेकिन माँ भगवती का कोई भक्त अनुष्ठान करवाता है तो जल्दी से उसके ग्रह मजबूत हो जाते हैं और उसकी जॉब लग जाती है। पुलिस केस में जो लोग उलझे होते हैं उन्हें न्याय मिलता है। माँ बगलामुखी मैया की कृपा से वैवाहिक जीवन में सुख, शांति और समृद्धि आती है। पति पत्नी के बीच में जो अनबन चल रही होती है वह दूर होती है। बड़ी दयालु है माता रानी। अनेक दिव्य चमत्कार होते हैं माँ baglamukhi sadhna के। माँ बगलामुखी पूजा करने से, माँ baglamukhi sadhna करने से मनुष्य देवताओं को वश में कर लेता है। देवताओं को वश में करने के साथ ही नौ ग्रहों को वश में कर लेता है और जीवन में आई दैहिक, दैविक और भौतिक तीनों ही समस्याओं से छुटकारा पाते हैं। ऐसी बड़ी कृपालु, बड़ी दयालु है माँ भगवती पीताम्बरा मैया, माँ बगलामुखी माता। अनेक दिव्य चमत्कार है माँ बगलामुखी मैया के। किसी का कोई सामान चोरी चला गया हो और मिल नहीं रहा हो और माँ बगलामुखी माँ के धाम में अर्जी लग जाए तो उसका सामान भी मिल जाता है।
इस प्रकार से माँ भगवती बड़ी दयालु है। अगर आप भी माँ भगवती से जुड़ना चाहते हो, माँ बगलामुखी माँ की दीक्षा लेना चाहते हो, माँ भगवती पीताम्बरा माता जी की साधना करना चाहते हो, माँ बगलामुखी मैया का मंत्र जाप करते हुए त्राटक करना चाहते हो, तो आप सभी हमारे बगलामुखी परिवार से जुड़ें और माँ बगलामुखी माँ की दिव्य शक्ति प्राप्त करने का गुप्त रहस्य जानें। जय माँ बगलामुखी।